हेलो दोस्तों दोस्तों हमारे आसपास Share market के बहुत सारी रियल लाइफ स्टोरीज है, जिनमें से कई लोगों ने Share market में थोड़ा सा पैसा लगाकर बहुत ज्यादा अमीर बन गए। लेकिन आज हम लोग जो कहानी आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं, उसमें Share market में एक व्यक्ति ने सिर्फ और सिर्फ दस हजार रुपये लगाए थे और उन दस हजार रुपयों से आज वो आदमी बारह सौ करोड़ रुपए का मालिक है। दोस्तों, आपने राकेश झुनझुनवाला का नाम तो सुना ही होगा, जिन्होंने सिर्फ पांच हजार रुपये से अपनी लाइफ जर्नी को स्टार्ट करी थी और उन्होंने Share market में से बीस हजार करोड़ रुपए कमाए थे। लेकिन आज जो स्टोरी की बात कर रहे हैं, उनकी स्टोरी राकेश झुनझुनवाला से भी ज्यादा इंटरेस्टेड है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं और उनकी स्ट्रेटेजी कौन सी है जो आप लोग फॉलो कर सकते हैं, वो हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की स्टोरी है मोहम्मद अनवर अहमद की, जिनका जन्म महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव अमलनेर में हुआ था। वो लोग चार भाई थे और ये चारों भाई मिलकर अपने फादर के खेत में बहुत काम किया करते थे। लेकिन साल 1980 में उनके फादर की अचानक मौत हो गई। उसके बाद इन चारों भाइयों ने निर्णय लिया कि ये अपनी खेत की जमीन को अच्छे दाम में बेच देंगे और उस जमीन से जो भी पैसा हमारे पास आएगा उसको बराबर के हिस्से में बांट लेंगे। उस टाइम पर चारों भाइयों ने उस जमीन को अस्सी हजार रुपये में बेच दिया था, जिससे सभी भाइयों के पास बीस हजार रुपये पर पर्सन आए थे। उस टाइम पर मोहम्मद अनवर सत्ताईस साल के थे और उनके दो बच्चे भी थे। तो उन्होंने सोचना शुरू किया कि अब इन बीस हजार रुपये को कहां पर इन्वेस्ट करें। एक दिन की बात है, वो चाय की दुकान पर बैठे हुए थे और उसी शाम सतीश शाह नाम का एक शेयर ब्रोकर मुंबई से उनके गांव आया और कुछ लोगों से विप्रो कंपनी के शेयर बाय करवाने के लिए। अब कंपनी की बात करें तो अमलनेर एक जगह है जहां पर विप्रो कंपनी ने अपनी शुरुआत की थी। अजीम प्रेमजी जो 2019 तक विप्रो कंपनी के चेयरमैन थे, उनके पिता ने 1947 में अमलनेर गांव में ही अपना पहला वेजिटेबल ऑयल मैन्युफैक्चरिंग करने का प्लांट लगाया था और उस टाइम में बहुत सारे लोग इस कंपनी में काम किया करते थे और कुछ लोग तो उसके शेयर होल्डर्स भी थे। तो इन्हीं शेयर्स को खरीदने के लिए सतीश नाम का एक शेयर ब्रोकर मुंबई से अमलनेर गांव में आया और यहाँ पर उसकी मोहम्मद अनवर से पहचान हुई। मोहम्मद अनवर की बात करें तो उनको Share market के बारे में थोड़ी सी भी नॉलेज नहीं थी। तो सतीश शाह ने मोहम्मद अनवर को उसके बारे में सब बताया और ये भी बताया कि जब आप किसी कंपनी के शेयर मतलब कि स्टॉक्स खरीद लेते हैं तो आप उस कंपनी के उस शेयर्स के हिसाब से हिस्सेदार बन जाते हैं। और ये सब समझने के बाद मोहम्मद अनवर ने सतीश शाह की मदद की और गांव वालों से शेयर खरीदने के लिए समझाया और मोहम्मद अनवर ने भी अपने लिए कुछ शेयर खरीदे और उस टाइम पर सौ रुपये के हिसाब से शेयर खरीदे थे। तो टोटल दस हजार रुपये के शेयर मोहम्मद अनवर ने अपने लिए भी खरीद लिए थे।
यहाँ पर हम आपको एक बात क्लियर कर देते हैं कि 1980 में मोहम्मद अनवर ने सौ रुपये के हिसाब से विप्रो कंपनी के 100 शेयर खरीदे थे, जिसका टोटल अमाउंट दस हजार रुपये था। अब 1980 में उनके पास 100 शेयर्स मौजूद थे। नेक्स्ट ईयर 1981 में कंपनी ने वन टू वन का बोनस डिक्लेयर किया, तो इस वजह से मोहम्मद अनवर के पास 200 शेयर हो गए। फिर 1985 में कंपनी ने दोबारा वन टू वन का बोनस डिक्लेयर किया, तो इसकी वजह से मोहम्मद अनवर के पास 400 शेयर हो गए। फिर नेक्स्ट ईयर 1986 में कंपनी ने अपनी कंपनीज के शेयर को स्प्लिट कर दिया, तो 10 रुपये के हिसाब से तो उनके पास जो 400 शेयर मौजूद थे वे जाके अब 4000 बन गए। नेक्स्ट ईयर 1987 में कंपनी ने वन टू वन का बोनस डिक्लेयर किया, तो उनके 4000 शेयर इंक्रीज होके 8000 हो गए। फिर 1989 में दोबारा वन टू वन किया गया, तो उनके पास 16000 शेयर हो गए। अब साल 1992 में एक बार फिर वन टू वन का बोनस डिक्लेयर किया गया, तो उनके शेयर्स बत्तीस हजार हो गए। फिर साल 1995 में फिर वन टू वन हुआ और उनके शेयर्स चौसठ हजार हो गए। फिर 1997 में वन टू वन का बोनस डिक्लेयर किया गया और उनके शेयर्स अब हो गए थे एक लाख बानवे हजार। फिर साल 1999 में दो रुपये के हिसाब से शेयर को स्प्लिट कर दिया गया, तो इस वजह से उनके शेयर्स नौ लाख साठ हजार हो गए। फिर 2004 में टू टू वन किया गया, तो उनके शेयर्स अट्ठाईस लाख अस्सी हजार हो गए। फिर 2005 में वन टू वन बोनस दिया गया, अब उनके शेयर्स इंक्रीज होकर सत्तावन लाख साठ हजार हो गए। फिर 2010 में टू थ्री बोनस दिया गया, छियानवे लाख हो गए थे। फिर साल 2017 की बात करें तो उस साल में भी वन टू वन का बोनस दिया गया और उनके शेयर्स बढ़कर एक करोड़ बानवे लाख हो गए। 2019 में फिर से वन टू थ्री का बोनस दिया गया था और उनके पास फिर से शेयर बढ़कर दो करोड़ छप्पन लाख हो गए थे। अब पूरी कैलकुलेशन करें तो 1980 में मोहम्मद अनवर ने दस हजार रुपये के हंड्रेड शेयर्स खरीदे थे और वो शेयर बोनस और शेयर स्प्लिट होने की वजह से 2019 में दो करोड़ छप्पन लाख शेयर बन चुके हैं। और आज की डेट में विप्रो के एक शेयर की प्राइस 480 रुपीज है और टोटल दो करोड़ छप्पन लाख शेयर उनके पास आज भी अवेलेबल है। तो अगर इनको कैलकुलेट करें तो 1228 करोड़ 80 लाख रुपए होते हैं और राउंड फिगर कर दे तो 1200 करोड़ से भी ज्यादा रुपए कमा चुके हैं।
लेकिन इस स्टोरी में सिर्फ इतना ही नहीं है, अभी भी कैलकुलेशन अधूरी है। इतने सालों में उनको डिविडेंड भी तो मिला ही होगा। पहले हम ये समझ लेते हैं कि डिविडेंड वो अमाउंट होती है जो कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट के रूप में देती है। ऐसे रिवॉर्ड इन जनरल केस की फॉर्म में दिया जाता है जो डायरेक्टली शेयर होल्डर्स के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है और कई बार शेयर्स के फॉर्म में भी दिया जाता है। तो मोहम्मद अनवर को 170 करोड़ के आसपास डिविडेंड भी मिल चुका है। तो आप लोग समझ रहे होंगे कि टोटल वो कितना कमा चुके हैं, और वो भी सिर्फ दस हजार रुपये Investment करके। और यहाँ पर सबसे खास बात यह है कि मोहम्मद अनवर ने सिर्फ दस हजार रुपये इन्वेस्ट किए थे, इसके अलावा उनका बाकी कुछ भी नहीं किया था। जो भी अब तक हुआ वो उस कंपनी ने किया। कंपनी ने उनको बोनस दिया, कंपनी ने उनको डिविडेंड भी दिया, कंपनी ने ही शेयर को स्प्लिट किया और उनके दस हजार को 1200 करोड़ रुपए बना दिए। तो आप लोग भी सेम स्ट्रेटेजी को फॉलो कर सकते हैं और कंपाउंडिंग की पावर को अच्छी तरह से समझ के उसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस स्टोरी में मोहम्मद अनवर एकदम अनपढ़ था और वो उस टाइम पर stock market और कंपाउंडिंग के बारे में कुछ भी नहीं जानता था। लेकिन सतीश शाह जो शेयर ब्रोकर था वो कंपाउंडिंग की पावर को अच्छे से जानता था, इसीलिए सतीश शाह के समझाने पर और उन पर भरोसा करके अनवर ने भी विप्रो के शेयर्स खरीद लिए थे। और सतीश शाह पर भरोसा करने का रिजल्ट आप लोग भी देख सकते हैं। तो share market में Investment करने के लिए अच्छी कंपनीज को ढूंढिए और फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले। और अगर आप भी कंपाउंडिंग की पावर को अच्छी तरह से समझना चाहते हैं और मोहम्मद अनवर की तरह ही share market में अच्छी कंपनीज में Investment करके पैसा कमाना चाहते हैं तो हमारी चैनल में बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है और आने वाले टाइम में भी वीडियोस आने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने Investment करने वाले हैं तो कितना अमाउंट करने वाले हैं वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।